सो हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं chapter 10 Trigonometry Ratios. और ट्रिग्नोमेट्री रेशियो की एक्सरसाइज 10 को हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था। इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन 15 तक के क्वेश्चन हम लोगों ने लगा लिए हैं पिछली कुछ वीडियो में। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 16 से, ठीक है। अब ये देखो जो क्वेश्चन है वो 2016 में भी आया हुआ है सीबीएसई बोर्ड में। तो क्वेश्चन 16 कह रहा है if sec theta equals to 17/8। अब यहाँ पर सेक थीटा की वैल्यू दे दी गई 17/8 दे दिया गया, ठीक है। कहा गया है then prove that 3 minus 4 sine square theta divide में 4 cos square theta minus 3 equals to 3 minus tan square theta 1 minus 3 tan square theta. कहा गया है कि ये इक्वल्स टू ये हमें प्रूफ करके दिखाना है। तो हम लोग इसे प्रूफ कैसे करेंगे, ये left hand side equals to right hand side कैसे करेंगे? तो इसको प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर sine square theta, cos square theta, tan square theta और यहाँ पर भी टेन स्क्वायर थीटा की वैल्यू पता होनी चाहिए। जब हमें इसकी वैल्यू पता होगी ना तभी हम लोग इसको सॉल्व कर पाएंगे। अब बात आती है इसकी वैल्यू हम लोग कैसे फाइंड करेंगे। तो इसकी वैल्यू हम लोग फाइंड करेंगे सेक थीटा की हेल्प से। अब ये सेक थीटा की हेल्प से कैसे करेंगे उसको हम लोग समझते हैं अपने सोल्यूशन पे। अब यहाँ पर देखो 16 में गिवन है sec theta equals to 17/8, clear है। अब यहाँ पर Trigonometry Ratios अगर आपने पढ़े हैं तो उसमें आपको एक फॉर्मूला जरूर आता होगा, वो होगा सेक थीटा का। देखो sine cos tan cos sec cot ये सभी के है ना। तो आपको यहाँ पर बात करनी है सेक थीटा की, क्योंकि क्वेश्चन नहीं कहा है। तो सेक थीटा का फॉर्मूला हम लोग पहले लिखते हैं। तो सेक थीटा हो जाएगा हमारे पास एच अपॉन बी, ठीक है। ये क्या होता है, एच क्या होता है, बी क्या होता है, एच होता है हाइपोटेनस, बी होता है बेस। अब ये क्या होता है, ये किस में होता है, ये होता है हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल में। देखो ये हमने राइट एंगल ट्रायंगल बना दिया, इसको बोल दिया ए और इसको बोल दिया हमने बी और इसको कह दिया कि ये हमारा सी है। क्लियर इतनी बात। अब कहा जो सी है वो हमारा थीटा है, तो इससे हमें ये पता चलेगा कि इसके सामने वाली जो ये वाली साइड है वो परपेंडिकुलर है, इसकी बगल वाली साइड है वो हमारी बेस हो जाएगी, और ये जो एंगल दिख रहा है ये 90 डिग्री का होगा क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल है। इसके सामने वाली साइड हमारी हाइपोटेनस है। इतनी बात क्लियर हो गई। हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर, बेस, ये तीन साइड है। अब हमें क्वेश्चन ने बता रखा है कि जो एच है, एच हाइपोटेनस अपॉन यहाँ पर 8 है, है ना, ये हमारे पास बेस है, ये हमें गिवन है। मगर ये हमें गिवन है किसमें, रेशियो में गिवन है। रेशियो में का मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ कहा गया है कि अगर हमारा बेस 8 है तो हाइपोटेनस हमारा 17 है। क्लियर इतनी बात। तो जब भी रेशियो में दिया जाता है तो उसको हम लोग लिखते हैं सबसे पहले लेट ए बी। देखो यहाँ पर एच हमारे पास क्या है, ए सी है, तो हमने कहा ए सी इक्वल्स टू 17 के।
क्लियर है। और जो बेस है वो हमारे पास सी बी है, देखो ये सी बी दिख रहा है, तो यहाँ लिखेंगे C B equals to eight K, clear इतनी बात। तो ये सेवनटीन के है और ये हमारे पास आ गया एट के, गॉट इट। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसके आगे यूज करना है पाइथागोरस थ्योरम। अब कहोगे पाइथागोरस थ्योरम क्यों यूज करनी है, तो देखो यहाँ पर कहा गया है साइन, यहाँ पर कहा गया है कॉस। तो देखो साइन का जो फॉर्मूला होता है ट्रिग्नोमेट्री रेशियो में वो होता है P upon H, perpendicular upon H. अगर साइन की ही बात कर लो तो यहाँ पर हमें परपेंडिकुलर का पता होना ज़रूरी है। परपेंडिकुलर हमारे पास ये वाली साइड है ना, इस साइड का हमें पता होना ज़रूरी है। अभी तो हमें ये साइड पता नहीं, सिर्फ ये पता है, ये पता है, ये नहीं पता है। तो इस तीसरी साइड को फाइंड करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। चलो यहाँ पर लिखते हैं, तो यहाँ लिखा यूजिंग, यहाँ पर कर दिया हमने यूजिंग पाइथागोरस, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम, क्लियर इतनी बात। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, ये देखो पाइथागोरस होती है हमारी A C square hypotenuse square, sorry हाँ सॉरी हाइपोटेनस स्क्वायर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया A C square equals to हो गया ए बी स्क्वायर, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास सी बी स्क्वायर, ठीक है। ये कर दिया हमने सी बी स्क्वायर। अब देखो ए सी, ए सी हमारे पास एच, ए सी हमारे पास कितना आया है सेवनटीन के है, तो हमने यहाँ पर क्या लिख दिया, यहाँ पर लिख दिया सेवनटीन के, ठीक है, स्क्वायर कर दिया। अब यहाँ पर ए बी हमारे पास क्या है, ए बी है परपेंडिकुलर, तो ए बी को ए बी लिखेंगे क्योंकि हमें इसकी साइड ही नहीं पता। अब यहाँ पर जो सी बी है वो हमारे पास कितना है, एट है, तो यहाँ लिख दिया हमने एट, ये कर दिया हमने के, क्लियर हो गया, समझ में आ गया। अब देखो सेवनटीन का स्क्वायर क्या होता है, अब यहाँ पर स्क्वायर लगा हुआ है ना, तो यहाँ पर हम लोग स्क्वायर हटाएंगे तो इसमें भी लग जाएगा, इसमें भी लग जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले पता करो सेवनटीन का स्क्वायर क्या होता है। सेवनटीन का स्क्वायर होता है forty nine to eighty nine होता है मेरे ख्याल से, ठीक है, कितना हो जाएगा टू एट्टी नाइन होगा। चाहो तो हम लोग यहाँ पर करके देख लेते हैं, ठीक है, सेवनटीन इंटू सेवनटीन कर देते हैं तो सेवन सेवन फोर्टी नाइन हो जाएगा, सेवन सात, और यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारे पास, और सेवन हो जाएगा, सेवन सेवन फोर्टीन होगा, ठीक है, फोर्टी नाइन आएगा यहाँ पर, और सात ग्यारह हो जाएगा, वन सेवन होगा, टू एट्टी नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा टू एट्टी नाइन आएगा, सही है, ठीक है, टू एट नाइन। और साथ में यहाँ पर के है तो के में भी स्क्वायर लगेगा, तो के स्क्वायर हो जाएगा, इक्वल्स टू ए भी है तो ए भी रहेगा। और यहाँ पर देखो एट है, ठीक है, एट का स्क्वायर क्या होता है, एट एट जा होता है सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर ये हो जाएगा के स्क्वायर, क्लियर। अब सिक्सटी फोर प्लस का इधर आ जाएगा, माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे टू एट्टी नाइन, यहाँ पर हो गया हमारे पास के स्क्वायर और यहाँ पर हो गया सिक्सटी फोर के, गॉट इट, ये स्क्वायर इक्वल्स टू हो गया हमारे पास ए बी स्क्वायर। अब यहाँ पर टू एट्टी नाइन के स्क्वायर है और यहाँ पर सिक्सटी फोर के स्क्वायर है। अब इसको हम लोग माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा फाइव, और यहाँ पर आ जाएगा टू और यहाँ पर आ जाएगा टू और यहाँ पर लिख दिया हमने के स्क्वायर। अब यहाँ पर देखो स्क्वायर लगा, स्क्वायर हटाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा अंडर रूट और यहाँ पर कर दिया हमने ए बी, समझ गए, ये आ गया हमारे पास ए बी। अब ये जो ए बी दिख रहा है, क्या दिख रहा है हमें, ए बी दिख रहा है। अब इसको ध्यान से देखो, यहाँ पर हमारे पास अंडर रूट लगा हुआ है। अब देखो 225 किसका स्क्वायर होता है, ये होता है हमारा 15 का, तो हम लोग लिख सकते हैं 15, यहाँ कर दिया हमने के इक्वल्स टू ए बी। अब कहोगे ये कैसे हो गया, तो देखो यहाँ पर है 225 है अंडर रूट में, ठीक है, 225 होता है 15 का स्क्वायर, और यहाँ पर देखो के है ना, के के साथ भी स्क्वायर है और यहाँ लगा है अंडर रूट। अब इस अंडर रूट से इसका अंडर रूट कैंसिल हो गया, सॉरी इस स्क्वायर से ये अंडर रूट कैंसिल हो गया और इसके स्क्वायर से इसका अंडर रूट कैंसिल हो गया, तो 15 के हमारा बाहर आ जाएगा। तो ए बी हमें कितना मिल जाएगा, 15 के। इतनी बात क्लियर है, बहुत सिंपल। अब देखो ए बी जो हमारी साइड थी ये परपेंडिकुलर वो मिल गई है 15 के, ठीक है। अब सिंपल है, पहले साइन कॉस टेन और यहाँ पर टेन, ठीक है, इन तीनों का हम लोग निकाल लेंगे, इन तीनों की वैल्यू निकाल लेंगे, फिर इसमें पुट कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखो कैसे, सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा साइन की वैल्यू। तो हमने अभी बताया कि साइन कैसे फाइंड कर सकते हैं, साइन थीटा। देखो साइन थीटा का जो हमारा होता है Trigonometry Ratios में फॉर्मूला, वो होता है P upon H, perpendicular upon H. तो परपेंडिकुलर अभी हमने फाइंड किया है जो कि है 15 के, ठीक है, तो यहाँ लिख दिया हमने 15 के। एच हमारे पास देखो गिवन था जो कि था हमारे पास एच, ये हाइपोटेनस जो कि है ए सी, ए सी 17 के, तो यहाँ पर हमने लिख दिया 17 के, ठीक है, ये हो गया 17 के, ये 15 के, के से के कैंसिल, तो सेवनटीन, फिफ्टीन अपॉन सेवनटीन आ गया। ये तो बात हो गई साइन थीटा की। अब हम लोग बात करते हैं कॉस थीटा की, ठीक है। देखो कॉस थीटा की भी बात हो रही है यहाँ पर। देखो हालांकि यहाँ पर कॉस स्क्वायर लगा है, माँ स्क्वायर को अभी हम लोग ध्यान नहीं देंगे, अभी हम लोग सिर्फ ध्यान देंगे किसको, कॉस को, ठीक है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कॉस थीटा की जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो होता है बी अपॉन एच, मतलब, अ, यहाँ पर होगा बेस अपॉन एच हो जाएगा। ये हमारे पास जो बेस है वो कितना है, वो है एट के, और एच हमारे पास सेवनटीन के, के से के कैंसिल, एट अपॉन सेवनटीन आ गया। समझ गए इतनी बात। ये साइन थीटा हो गया, ये कॉस थीटा हो गया। लास्ट में हमारे पास जो तीसरा है जिसकी और वैल्यू हमें चाहिए वो है टेन थीटा। तो टेन थीटा की वैल्यू निकालो यहाँ से, यहाँ लिखा टेन, ये हो गया थीटा, और जो टेन थीटा होता है वो होता है पी अपॉन बी होता है। अब पी हमारे पास क्या है भैया, पी है हमारे पास फिफ्टीन के और बी हमारे पास है एट के, के से के कैंसिल, तो ये हो गया फिफ्टीन अपॉन एट, ठीक है। ये हो गया हमारे पास sine theta, cos theta, tan theta की वैल्यू। अब देखो इन तीनों की हमें वैल्यू मिल गई है ना, साइन कॉस टेन की। अब इसमें पुट करेंगे और चेक करेंगे क्या हमारा आंसर सही है या गलत है। तो देखो सबसे पहले हम लोग इसको लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड वाले को, तो ये लिखा हमने लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। ये हमारे पास है थ्री माइनस फोर। अब यहाँ पर है क्या, साइन स्क्वायर थीटा है, दिख रहा है ना, ये देखो साइन स्क्वायर थीटा दिख रहा है। अब साइन स्क्वायर थीटा की जो वैल्यू थी हमने क्या निकाली है उसको देखो। साइन स्क्वायर थीटा की हमने वैल्यू निकाली है फिफ्टीन अपॉन सेवनटीन, तो यहाँ लिखा हमने मल्टीप्लाई फिफ्टीन अपॉन कर दिया हमने सेवनटीन, क्लियर। अब फिर से इसमें आ जाओ, अब यहाँ पर है क्या, डिवाइड लगा हुआ है तो हमने इसमें पूरे में डिवाइड लगाया। अब यहाँ पर है फोर कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, यहाँ पर देखो साइन स्क्वायर की बात की तो यहाँ पर भी स्क्वायर लग जाएगा। यहाँ पर फोर कॉस स्क्वायर थीटा, तो हमने तो यहाँ पर लिखा फोर, अब यहाँ पर बात कर रहा है कॉस स्क्वायर, तो कॉस की वैल्यू क्या आई थी eight upon eight upon seventeen, तो यहाँ कर दिया हमने स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पर हमने क्या कर दिया, माइनस कर दिया थ्री, बस, ठीक है, बिल्कुल जो जो था वो वो हमने यहाँ पर वैल्यू पुट कर दी। अब इसको हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, तो यहाँ पर लिखा है थ्री, थ्री को ऐसे लिखा, माइनस यहाँ पर फोर हो जाएगा, इंटू कर देंगे तो यहाँ पर फिफ्टीन और फिफ्टीन का स्क्वायर क्या होता है टू ट्वेंटी फाइव हो गया, और सेवनटीन का स्क्वायर क्या होता है, सेवनटीन का स्क्वायर होता है two eighty nine, two eight nine, clear है। अब यहाँ पर आ जाते हैं डिवाइड में, यहाँ पर फोर, एट का स्क्वायर क्या होता है, एट एट जो होता है सिक्सटी फोर, तो यहाँ पर कर दिया हमने सिक्सटी फोर, और सेवनटीन का स्क्वायर होता है हमारे पास two eighty nine, two eighty nine कर दिया, ठीक है, माइनस कर दिया थ्री। अब बस इसको सॉल्व करना है, जहाँ सॉल्व कर लोगे तो हमारा सोल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने देखा कि थ्री है, थ्री कर दिया, फोर का हम लोग इसमें करेंगे मल्टीप्लाई, फाइव फोर से क्या हो जाएगा ट्वेंटी हो जाएगा ना, फाइव फोर से ट्वेंटी, जीरो कर दिया, यहाँ पर आ गया two, eight nine ten, eight nine ten और एक एट, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास नाइन, ठीक है। अब देखो डिवाइड में हमारे पास टू एट्टी फोर है, सॉरी टू एट्टी नाइन है, कर दिया। अब यहाँ पर हम वन ले लेते हैं और इसका डायरेक्ट एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है, यहीं पर इसका एलसीएम लेने जा रहे हैं, अभी ये वाला नीचे वाला पार्ट नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ लिखा टू एट्टी नाइन, अब टू एट्टी नाइन का मल्टीप्लाई हम लोग करेंगे किससे, थ्री से, तो करेंगे तो थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, सेवन टू हो जाएगा, और एट थ्री ज़ा क्या होता है, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास twenty four, twenty five, twenty six हो जाएगा, टू सिक्स टू एट हो जाएगा, eight sixty seven minus nine hundred हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर पूरा डिवाइड में आ जाओ, अब ये लिखेंगे फोर का इसमें मल्टीप्लाई, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्स और यहाँ पर six four twenty four, twenty five, two five six हो जाएगा, और डिवाइड में आ जाएगा हमारे पास टू एट्टी नाइन, और माइनस कर दिया यहाँ पर थ्री। अब यहाँ पर वन किया और यहाँ पर फिर से एलसीएम लिया तो यहाँ पर टू एट्टी नाइन आ जाएगा, और यहाँ पर हमने लिखा टू फाइव सिक्स और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास एट सिक्स सेवन, क्लियर। अब इसको हम लोग फिर से सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास, इसको सॉल्व करने में आएगा थर्टी थ्री, थर्टी थ्री और यहाँ पर आ जाएगा टू एट्टी नाइन, क्लियर। अब यहाँ पर आ जाओ तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास, ओके, माइनस का कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस माइनस करेंगे तो यहाँ पर आएगा सिक्स वन वन, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा two eighty nine, two eighty nine, two eighty nine से टू एट्टी नाइन कैंसिल, बचा क्या हमारे पास थर्टी थ्री, और यहाँ पर आ जाएगा माइनस सिक्स वन वन, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास क्या, ये हो गया हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड का। अब देखो राइट हैंड साइड में भी हमारे पास क्या यही आ रहा है, अगर आ जाता है तो हमारा आंसर है, नहीं आता है तो फिर हम लोगों ने कुछ गड़बड़ किया हुआ। तो अब इसके आगे हम लोग क्या करेंगे, राइट हैंड साइड वाला लेते हैं, ठीक है, राइट हैंड साइड। अब देखो जो राइट हैंड साइड में है वो हमारे पास है थ्री, ठीक है, इसको ऐसे कर देते हैं, यहाँ पर किया हमने थ्री और यहाँ पर है माइनस टेन स्क्वायर है, ठीक है। टेन स्क्वायर हमने कितना निकाला था, टेन की वैल्यू निकाली थी हमने फिफ्टीन अपॉन एट, तो यहाँ पर कर दिया हमने फिफ्टीन अपॉन कर दिया एट और यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा। देखो कैसे, यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं राइट हैंड साइड जो कि ये है, ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड था, इसमें लिखा है three minus ten square theta, तो थ्री माइनस किया टेन है, टेन की वैल्यू हमने यहाँ पर फिफ्टीन अपॉन एट निकाली थी और इसमें हमने कर दिया स्क्वायर, क्लियर इतनी बात। यहाँ पर डिवाइड में आ जाते हैं, यहाँ लिखा वन माइनस, यहाँ कर दिया थ्री और टेन की जगह पे हमने कर दिया फिफ्टीन अपॉन एट, तो ये कर दिया फिफ्टीन अपॉन एट और ये हो गया हमारे पास स्क्वायर, ठीक है, इतनी बात क्लियर। अब इसको हम लोग करते हैं सॉल्व, तो ये हो जाएगा थ्री और यहाँ पर फिफ्टीन स्क्वायर क्या होगा, ये होगा टू ट्वेंटी फाइव, तो टू ट्वेंटी फाइव कर दिया और यहाँ पर एट का होगा सिक्सटी फोर, क्लियर। यहाँ पर आ जाएंगे तो ये हो जाएगा one minus three into fifteen का हो जाएगा हमारे पास टू ट्वेंटी फाइव और डिवाइड में आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी फोर, ठीक है, ये हो जाएगा हमारे पास। अब हम लोग क्या करते हैं, इसमें आते हैं इधर, तो यहाँ पर देखो क्या है कि यहीं पे कर देते हैं, इसका एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर करते जगह नहीं, यहाँ पर हमने ले लिया एलसीएम, तो जो एलसीएम आएगा वो आएगा हमारे पास सिक्सटी फोर, ठीक है, इसका हमने एलसीएम ले लिया तो यहाँ पर सिक्सटी फोर हो जाएगा और सिक्सटी फोर थ्री जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, कैरी वन हो जाएगा, और eighteen nineteen one ninety two minus होगा टू टू फाइव, क्लियर इतनी बात। अब यहाँ पर देखो कि हमारे पास क्या है, डिवाइड है, तो हमने यहाँ पर डिवाइड कर दिया। अब यहाँ पर है वन, ठीक है, यहाँ पर किया वन, ये हो जाएगा माइनस थ्री के अंदर मल्टीप्लाई, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, कैरी वन, सिक्स सेवन, थ्री टू जा सिक्स, और यहाँ पर होगा सिक्सटी फोर। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर कितना आ जाएगा हमारे पास, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी फोर है और यहाँ पर है वन नाइन टू, तो यहाँ पर हमें कितना मिलना चाहिए, यहाँ पर मिलेगा हमें ट्वेंटी फाइव है और एट ऐड कर देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एट पाँच तीन आठ, तो यहाँ पर थर्टी थ्री हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर हो गया सिक्सटी फोर। अब यहाँ पर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन, एलसीएम ले लोगे तो सिक्सटी फाइव, ओके, 64 में अगर हम लोग इसमें माइनस कर देते तो यहाँ पर आ जाएगा 1 और यहाँ पर आ जाएगा 1 6, वो भी माइनस का, और डिवाइड में आ गया 64, 64 से 64 और यहाँ पर आ गया 33 और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस सिक्स वन वन। तो देखो राइट हैंड साइड भी आ रहा है three upon three upon minus six one one और लेफ्ट हैंड साइड भी यही आ रहा है three thirty three upon minus six one one, ठीक है। मतलब thirty three upon minus six one one, thirty three upon minus six one one, यही हो गया क्वेश्चन नंबर 16 का हमारा आंसर, ठीक है। तो इस कैलकुलेशन को थोड़ा ध्यान से करना क्योंकि ये थोड़ा सा बड़ा लगेगा, मगर है बहुत ही ईजी, ठीक है। तो क्वेश्चन 16 हो गया। अब हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 17 को। अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन जो 17 है वो कह रहा है if tan theta equals to twenty upon twenty one then prove that this equals to this. मतलब कहना चाह रहा है क्वेश्चन कि भैया टेन थीटा की वैल्यू हमने तुम्हें बता दी है, तो ये प्रूव करके दिखाओ कि इसकी जो वैल्यू क्या इसके बराबर होगी, क्या राइट हैंड साइड बराबर हो सकता है लेफ्ट हैंड साइड, ये हमें प्रूव करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि टेन थीटा की हेल्प से हमें फाइंड करना पड़ेगा सबसे पहले साइन थीटा की वैल्यू, कॉस थीटा की वैल्यू, तब जाके हम लोग सॉल्व कर पाएंगे। अब कहोगे क्यों फाइंड करना पड़ेगा, तो सोचो यहाँ पर ना हम क्या करेंगे, साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू निकालेंगे और उसके बाद यहाँ पर पुट करेंगे, फिर उसको सॉल्व करने के बाद देखेंगे क्या इसके बराबर आता है। अगर आ जाता तो हैंस प्रूफ हो जाएगा, नहीं आता तो नहीं होगा, ठीक है। समझ गए इतनी बात। अब कैसे निकालेंगे वो देखते हैं हम लोग अपने सोल्यूशन में। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले टेन थीटा की वैल्यू twenty upon twenty one question ने दे रखी है। अब हमें क्या करना है, सिंपल सा सबसे पहले पता करना है टेन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है। टेन थीटा का फॉर्मूला, टेन, टेन थीटा का फॉर्मूला होता है पी अपॉन बी। अब यहाँ पर टेन थीटा के फॉर्मूले तो कई सारे होते हैं, मगर हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे हम लोग रेशियोज वाले। कौन से रेशियो वाले? तो Trigonometry Ratios का जो फॉर्मूला होगा वो पी अपॉन बी होगा हमारा टेन थीटा का। अब देखो पी अपॉन बी मतलब हो रहा है यहाँ पर जो 20 है ये हमारा पी है और जो बी है वो है 21। अब ये पी और बी क्या है उसको समझो। यहाँ पर हमने बनाया एक ट्रायंगल, ठीक है, इसका नाम दे दिया राइट एंगल ट्रायंगल है, ए बी सी कर दिया। अब ये हमेशा 90 डिग्री होगा क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल, इसके सामने वाली साइड हमेशा हाइपोटेनस हो जाएगी। और यहाँ पर इन दोनों में से कोई भी एक एंगल को मान लो थीटा, अगर इसको मानोगे तो इसके सामने वाली साइड परपेंडिकुलर और इसके बगल वाली साइड हो जाएगी बेस। अगर इसको थीटा मानते तो इसके सामने वाली साइड ये परपेंडिकुलर हो जाती और इसके बगल वाली साइड ये बेस हो जाती, ठीक है। अगर जिसको थीटा मानोगे उस हिसाब से हमारी साइड तय होंगी कि कौन सी क्या है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ पर टेन थीटा की वैल्यू 20 दे दी गई है, जो कि 20 क्या है हमारे पास परपेंडिकुलर ये है, और यहाँ पर बेस हमें दे दिया गया 21 दे दिया है। क्लियर इतनी बात। अब हमें यहाँ पर h फाइंड करना है। अब कहोगे h क्यों फाइंड करना है, क्या जरूरत है h फाइंड करने की? तो देखो यहाँ पर ना हमारे पास जो क्वेश्चन 17 है इसमें फाइंड करना है साइन थीटा की वैल्यू पहले तो, फिर फाइंड करना है कॉस थीटा की वैल्यू, तभी तो हम लोग प्रूफ कर पाएंगे। अगर हम लोग साइन की बात करें तो साइन का जो फॉर्मूला होता है वो साइन थीटा इक्वल टू होता है पी अपॉन एच होता है। क्या होता है? P upon H. जब तक हमें ये एच की वैल्यू नहीं पता होगी, एच हमारा ये है, ये वाली साइड नहीं पता होगी, तो हम लोग साइन की वैल्यू ही नहीं निकाल पाएंगे। अगर वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे तो हम लोग इसे सॉल्व भी नहीं कर पाएंगे। इस वजह से सबसे पहले हम लोग ये वाली साइड फाइंड करेंगे। अब इस साइड को फाइंड करने के लिए हम लोग यूज करेंगे पाइथागोरस थ्योरम। यहाँ लिखा हमने बाय यूजिंग पाइथागोरस, ठीक है। अब देखो जो पाइथागोरस थ्योरम है हमारी, ठीक है, इस थ्योरम की हेल्प से तीसरी साइड हम लोग फाइंड करेंगे। हमेशा ये बात याद रखना कि पाइथागोरस थ्योरम हमारी राइट एंगल ट्रायंगल में लगेगी। राइट एंगल ट्रायंगल में जब लगेगी जब हमें दो साइड पता हो, तीसरी साइड हमें फाइंड करनी है, ठीक है। और ये पूरी एक्सरसाइज में हमें ये यूज़ करना ही करना है। तो सबसे पहले पाइथागोरस थ्योरम होती है A C square hypotenuse square equals to हो जाएगा परपेंडिकुलर ए बी स्क्वायर, और यहाँ पर बोल सकते हैं सी बी स्क्वायर, ठीक है, कर दिया सी बी स्क्वायर। क्लियर इतनी बात। अब जो ए सी है उसका कुछ अता पता नहीं, तो ए सी को ए सी ही कर दिया। ए बी जो है ये वाली साइड ए बी, देखो ये परपेंडिकुलर है जो कि हमारे पास ट्वेंटी, यहाँ पर लगा है स्क्वायर तो ट्वेंटी का स्क्वायर, और यहाँ पर जो बेस है सी बी, ये बेस है, ये है हमारे पास ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर कर दिया ट्वेंटी वन का स्क्वायर, ठीक है, इतनी बात। अब ट्वेंटी का स्क्वायर क्या होता है, ये होता है दो सौ, टू टू जा फोर, फोर हंड्रेड होता है, ठीक है। यहाँ पर कर दिया हमने फोर हंड्रेड प्लस ये होगा फोर हंड्रेड फोर्टी वन। क्लियर इतनी बात। इन दोनों को ऐड करेंगे तो एट हंड्रेड फोर्टी वन हो जाएगा। अब एट हंड्रेड फोर्टी वन ये किसका स्क्वायर होता है, ये देखो स्क्वायर क्यों होता है, देखो पहली बात यहाँ पर स्क्वायर इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर लगेगा स्क्वायर लगा है, यहाँ चला जाएगा तो ये हो जाएगा अंडर रूट, तो ए सी इक्वल्स टू हो जाएगा अंडर रूट एट फोर्टी वन, ठीक है, एट फोर्टी वन हो जाएगा। अब देखो ये एट फोर्टी वन है, अब इसका ये किसका स्क्वायर होता है, ये होता है हमारा ट्वेंटी नाइन का। किसका होता है, ट्वेंटी नाइन का। तो ए सी मतलब ये वाली साइड, ये आ गई हमारे पास ट्वेंटी नाइन। अब तीनों साइड हमें पता चल गई है तो हम लोग सारी वैल्यू निकाल सकते हैं। देखो यहाँ पर पहले क्वेश्चन ने क्या क्या निकालने के लिए कहा है भैया, कहा है कि इसकी वैल्यू, ओके ये वाला था, इसकी वैल्यू तो हमें क्या चाहिए होगा, साइन चाहिए होगा और कॉस चाहिए होगा, ठीक है, साइन कॉस की वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर साइन का फॉर्मूला लगाएंगे। साइन थीटा का फॉर्मूला होता है P upon H perpendicular upon H, और परपेंडिकुलर जो है हमारे पास ट्वेंटी है और एच हमारे पास जो हमने अभी फाइंड किया है वो है ट्वेंटी नाइन। अब इसी तरह हम लोग निकालेंगे कॉस थीटा की वैल्यू। अब कॉस थीटा की वैल्यू बी अपॉन एच है, तो जो बी है वो हमारे पास क्या है, बेस, वो है ट्वेंटी वन और एच हमारे पास ट्वेंटी नाइन है।
बस कॉस थीटा साइन थीटा की वैल्यू निकल गई, बस यहीं तक मेहनत करनी और भी क्या करना है, बस देखो क्या करना है, सिंपल सा जो भी ये लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें वैल्यू पुट करनी है। अब देखो पहले हम ये लिख के बताते हैं, पहले लिखने जा रहे हैं, यहाँ पर लिखा है वन माइनस साइन, यहाँ लिखा है साइन थीटा और फिर लिखा है कॉस थीटा। डिवाइड में आ जाएंगे तो यहाँ लिखा है one plus sine theta, okay, और यहाँ पर होगा प्लस कॉस थीटा। क्लियर इतनी बात। अब यहाँ पर है one minus sine theta plus cos theta, हमें ये प्रूव करना है कि ये बराबर है थ्री बाई सेवन के, ठीक है। तो इसके लिए हमें इसमें वैल्यू पुट करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले यहाँ लिखा हमने वन माइनस जो साइन थीटा है वो ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी नाइन है, ट्वेंटी अपॉन यहाँ पर कर दिया ट्वेंटी नाइन, यहाँ कर दिया प्लस, यहाँ पर ट्वेंटी वन अपॉन कर दिया हमने ट्वेंटी नाइन, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर हमने कर दिया वन, यहाँ पर हो जाएगा प्लस, यहाँ पर भी हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन हो जाएगा ट्वेंटी नाइन और यहाँ पर हो जाएगा प्लस, यहाँ पर twenty one upon twenty nine. Clear हो गया इतनी बात। अब क्या करना है, यहाँ पर हमने कर दिया वन, एलसीएम ले लिया। अब यहाँ पर कर दिया हमने ट्वेंटी नाइन, ठीक है, और यहाँ पर हमने जब एलसीएम लिया, सिर्फ इसकी बात कर रहे हैं ऊपर वाले की, ठीक है, इसका हमने एलसीएम लिया तो हमें ट्वेंटी नाइन मिला। अब देखो यहाँ पर ट्वेंटी वन को डिवाइड किया, मल्टीप्लाई किया तो ट्वेंटी नाइन आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी और यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी वन, ठीक है, क्लियर। अब नीचे वाले की बात करेंगे तो यहाँ पर भी सेम यही हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी नाइन और यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी नाइन प्लस ट्वेंटी और प्लस हो जाएगा ट्वेंटी वन। ट्वेंटी नाइन से ट्वेंटी नाइन कैंसिल, ट्वेंटी नाइन है ट्वेंटी है, सॉल्व करो आएगा नाइन, नाइन और यहाँ पर हो जाएगा थर्टी, तो यहाँ पर कर दिया हमने थर्टी। अब यहाँ पर ट्वेंटी नाइन प्लस कर दो थर्टी और ट्वेंटी वन को तो थर्टी फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी, यहाँ पर आ जाएगा सेवेंटी। जीरो जीरो कैंसिल, क्या आ गया हमारे पास थ्री बाई सेवन आ गया। देखो जब हमने इसको सॉल्व किया तो थ्री बाई सेवन आ गया और हमें लाना क्या था, हमें लाना भी था थ्री बाई सेवन। तो ये हो गया हमारा right hand side equals to left hand side, hence proof. तो लिख दो यहाँ पर left hand side equals to right hand side, hence proof. बस यही हो गया क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का हमारा सोल्यूशन। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एटीन में। तो देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन एटीन है वो कह रहा है if tan theta equals to one by root seven then prove that this equals to four by three. जैसे क्वेश्चन सेवनटीन हुआ है बिल्कुल क्वेश्चन नंबर एटीन को भी हमें ऐसे ही करना है, हमें इसमें भी यही काम करना है। पहले टेन थीटा की हेल्प से कॉसेक सेक की वैल्यू निकालनी है, फिर इसमें पुट करके देखना है क्या सॉल्व करने में फोर बाई थ्री आता है, अगर आता है तो हमारा प्रूफ हो जाएगा। तो चलो देखो यहाँ पर आ गए हम लोग एटीन पे। तो एटीन का हमारे पास जो गिवन है वो है हमारे पास टेन थीटा अब देखो टेन थीटा है वो गिवन है one upon one upon root seven given है, ठीक है। अब टेन थीटा का फॉर्मूला सबसे पहले सोचो क्या है। टेन थीटा का फॉर्मूला है P upon B, perpendicular upon base होता है, ठीक है। चलो अब देखते हैं हम लोग डायग्राम में हमारा परपेंडिकुलर कहाँ है, बेस कहाँ है, ए बी सी, ये राइट एंगल ट्रायंगल, ये 90 डिग्री, 90 सामने हाइपोटेनस, इसको थीटा माना तो ये हो गया बेस और ये हो गया हमारा परपेंडिकुलर। ध्यान से देखो ये पी है परपेंडिकुलर है ना, ये वन है। अब ध्यान से देखो ये बी है बेस, मतलब ये हो गया हमारे पास रूट सेवन, ठीक है। अब ट्रायंगल की दो साइड पता है, तीसरी साइड नहीं पता है, तो सबसे पहले हम लोग तीसरी साइड को फाइंड करेंगे, ठीक है। क्यों करेंगे इसका भी रीजन है। देखो फिर से आओ, जैसे पिछले में रीजन था उसमें भी, एक मिनट, यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर 18, हाँ ठीक है। यहाँ पर ना कॉसेक की बात कर रहा है और सेक की बात कर रहा है ना, जब हमें इसकी वैल्यू पता होगी तभी तो इसमें हम लोग पुट करके ये सॉल्व कर पाएंगे। तो देखो कॉसेक का जो फॉर्मूला होता है उस फॉर्मूले से ही हम लोग इसकी वैल्यू निकाल पाएंगे। तो कॉसेक का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एच अपॉन पी। देख लो एच की बात कर दी इसने, तो एच तो हमें पता ही नहीं है, तो सबसे पहले हम लोग एच को फाइंड करेंगे। तो एच को फाइंड करने के लिए हम लोग यूज करेंगे पाइथागोरस, क्योंकि ये है हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल। यहाँ लिखा बाय यूजिंग पाइथागोरस, ठीक है। अब पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, ये होती है ए सी स्क्वायर इक्वल्स टू होता है हमारे पास ए बी स्क्वायर प्लस ये होता है हमारे पास सी बी स्क्वायर, ठीक है। क्लियर इतनी बात। अब जो ए सी है, है ना, ए सी हमें पता नहीं है, देखो ये ए सी हमें पता नहीं है, इसको ऐसे लिखेंगे ए सी। अब ए बी जो है हमारे पास कौन सी साइड है, ए बी ये वाली साइड है और इस साइड का नाम है परपेंडिकुलर, और परपेंडिकुलर हमारे पास वन है, तो यहाँ पर वन का स्क्वायर प्लस कर दिया। जो सी बी है ये वाली साइड है और ये है हमारे पास बेस, और बेस हमें कितना पता है रूट सेवन, तो यहाँ पर कर दिया रूट सेवन का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर देखो वन का स्क्वायर वन होता है, रूट सेवन का सेवन होता है, ऐड कर दोगे तो यहाँ पर हो जाएगा एट, यहाँ पर लिखा हुआ है ए सी स्क्वायर। अब स्क्वायर यहाँ से हटेगा तो यहाँ चला जाएगा हमारे पास अंडर रूट एट हो जाएगा, और यहाँ पर रूट हटेगा तो ये हो जाएगा हमारे पास किसका टू टू जा फोर, नहीं ये हमारे पास एट ही रहेगा। क्या रहेगा हमारे पास, ये बना रहेगा हमारे पास एट, क्लियर है। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास रूट एट। अब हमें क्या करना है इसमें देखो, अब यहाँ पर ना हमारे पास क्या आ गया, एट आ गया है, तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पे लिखा हमने एट रूट एट, क्लियर इतनी बात, ठीक है। अब आगे देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन ने कहा हुआ है कि cosec square theta plus sine square theta, sorry sec square theta plus cosec square theta minus sec square theta equals to four by three. मतलब कि हमें यहाँ पर कॉसेक और सेक की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पर आते हैं, यहाँ लिखा हमने कॉसेक कॉसेक थीटा की जो वैल्यू होती है, जो फॉर्मूला होता है वो होता है h upon P, hypotenuse upon क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, इसको हम लोग कैसे करेंगे वो देखो, ये हो जाएगा हमारे पास हाइपोटेनस हमने निकाला है रूट एट, ठीक है, और यहाँ पर जो परपेंडिकुलर है वो हमारे पास क्या है, परपेंडिकुलर है हमारे पास हमने वन, ठीक है, यहाँ पर देखो ये परपेंडिकुलर वन है और जो हाइपोटेनस एच है वो हमने अभी रूट एट को फाइंड किया हुआ है। चलो अब ये कॉसेक हो गया, अब हम लोग क्या निकालेंगे, सेक निकालेंगे। और जो सेक है, सेक थीटा का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एच अपॉन बी होता है, हाइपोटेनस अपॉन बी होता है बेस। अब देखो जो एच है वो हमारे पास क्या है, रूट एट है, और बी मतलब बेस हमारे पास रूट सेवन है, ये हमने कर दिया। इतनी बात क्लियर हो गई। अब इसको हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, अपने जो क्वेश्चन ने कहा था ना कि इसको प्रूफ करके दिखाओ, इसमें पुट कर देंगे और हमारा प्रूफ हो जाएगा। देखो कैसे, जो भी क्वेश्चन ने कहा उसको हम पहले लिख लेते हैं तो इजी रहेगा हमारा समझना। तो यहाँ पे लिखा हमने कॉसेक स्क्वायर थीटा, ठीक है, और यहाँ कर दिया प्लस सेक स्क्वायर थीटा, और यहाँ पर डिवाइड में हमारे पास हो जाएगा cosec square theta minus sec square theta. Clear इतनी बात। अब देखो कॉसेक की वैल्यू हमने अभी निकाली हुई है, यहाँ पर लिखते हैं नीचे, ये है रूट एट, ठीक है, वन नहीं लिखने की जरूरत है, वन ऊपर कर दोगे एट ही आएगा। यहाँ पर स्क्वायर लगाए तो स्क्वायर कर दिया, प्लस सेक है ना हमारे पास, सेक है हमारे पास root eight by root seven, ठीक है, यहाँ पर कर दिया हमने स्क्वायर। अब डिवाइड में आ जाते हैं, यहाँ पर एक कॉसेक स्क्वायर, कॉसेक जो है हमारे पास वो क्या है, वो हमारे पास रूट एट है, कर दिया, और बीच में माइनस है, माइनस क्या सेक है, root eight by root seven है, कर दिया, ठीक है, ये हो गया हमारे पास स्क्वायर। अब इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा एट, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे प्लस एट बाई सेवन, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास एट, ये हो जाएगा माइनस एट बाई सेवन, ठीक है। अब इसका एलसीएम ले लो, तो यहाँ पर एलसीएम हमारे पास कितना मिल जाएगा हमें, सेवन मिल जाएगा, तो सेवन हो गया, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, माइनस एट कर देंगे, सॉरी प्लस एट कर देंगे, और यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर करेंगे तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस एट बाई सेवन हो जाएगा। सेवन से सेवन कैंसिल, अब इसको ऐड करेंगे तो ऐड करने में कितना आ जाएगा, फोर ऐड करेंगे सिक्सटी, तो ये हो गया सिक्सटी फोर, और यहाँ पर डिवाइड में आ जाओ, इसको माइनस कर देंगे तो सिक्स और टू यहाँ पर हो जाएगा फोर्टी एट, ठीक है, ये आ गया हमारे पास फोर्टी एट आ गया। अब इसमें हमें क्या करना है, अब इसे सॉल्व करते हैं और देखते हैं ये किससे जाएगा। ट्वेल्व फोर जा कर देते हैं, और फिर हम देखते हैं ये जाएगा हमारे पास 12 से तो ये जाएगा नहीं, तो ये हमारा 16 फोर ज़ा सिक्सटी फोर और 16 थ्री ज़ा फोर्टी एट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर बाई थ्री, ठीक है। क्या आ जाएगा हमारे पास, फोर बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन था उसको देखो ध्यान से, यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा था भैया, इसको प्रूव करना और ये लाना, तो फोर बाई थ्री है ना यहाँ पर, और हमने अभी जो सॉल्व किया है उसमें हमें क्या मिला है फोर बाई थ्री। इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो लेफ्ट हैंड साइड है वो बराबर है राइट हैंड साइड के, राइट हैंड साइड के। ये हो गया हैंस प्रूफ और ये हो गया क्वेश्चन नंबर 18 का हमारा सोल्यूशन। क्लियर हो गया। तो क्वेश्चन 18 हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 को। तो देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन 19 है वो कह रहा है if sine theta equals to this. अब साइन थीटा हमें ये दे दिया गया, कहा गया then prove that this equals to this. फिर से हमें वही करना है जो हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 18 में किया, ठीक है। साइन थीटा की हेल्प से इसको हमें प्रूव करके लाना है रूट सेवन बाई थ्री। कैसे, सबसे पहले कॉसेक की वैल्यू निकालो, कॉट की निकालो, सेक की निकालो, फिर इसमें पुट कर दो, फिर से हमारा यहाँ पर प्रूफ हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर हम लोग करते हैं, यहाँ पर हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर है 19 वाला, इसमें हमें दिया क्या गया है, यहाँ पर 19 में कहा गया है कि है ये साइन थीटा, ठीक है। साइन थीटा इक्वल्स टू है हमारे पास थ्री बाई फोर। अब देखो साइन थीटा का फॉर्मूला होता है पी अपॉन एच, मतलब परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है। चलो राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, ए कर दिया, बी कर दिया, सी कर दिया, 90 डिग्री, ये हो गया एच, ये हो गया हमारे पास पी और ये हो गया हमारे पास बी, हाइपोटेनस परपेंडिकुलर बेस, ठीक है। अब पी हमारे पास क्या है, ये है, और एच हमारे पास क्या ये है। हमें क्या चाहिए, ये तीसरी साइड चाहिए। तीसरी साइड कौन सी है, ये है बी सी। क्या है, बी सी। अब इसको फाइंड करने के लिए हम लोग यूज करेंगे पाइथागोरस थ्योरम। तो बाय यूजिंग पाइथागोरस, अब देखो जो पाइथागोरस है वो कहती है भैया ए सी का स्क्वायर, ए सी का भी स्क्वायर करेगा इक्वल्स टू ए बी का स्क्वायर और कहेगा बी सी का स्क्वायर, बी सी, तो या फिर लिखो सी बी, ठीक है, क्लियर इतनी बात। अब देखो ए सी जो है वो हमें पता है 4 है, 4 का स्क्वायर, ए बी पता है 3 है, 3 का स्क्वायर, और प्लस जो सी बी है वो सी बी ही रहेगा, ये नो चेंज। 4 होता है 16, 4 का स्क्वायर 16, 3 का होता है 9, 9 प्लस का इधर आएगा माइनस हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सी बी और ये हो जाएगा हमारे पास स्क्वायर। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास 9, 6 और 7 आ जाएगा।
सेवन, स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पर अंडर रूट हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा सी बी। तो सी बी हमें मिल गया रूट सेवन, कितना मिल गया हमें, रूट सेवन मिल गया। अब हमें क्या करना है, सिंपल है, देखो यहाँ पर हमें क्या प्रूफ करना है, हमें प्रूफ करना है cosec square theta minus cot square theta divide में sec square theta minus one equals to root seven by three. ये करना है प्रूफ। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले कॉसेक की, कॉट की और सेक की वैल्यू फाइंड करेंगे। कैसे, इसके फॉर्मूले से। तो यहाँ पर जो कॉसेक है, ठीक है, यहाँ पर लिखा हमने कॉसेक, कॉसेक थीटा है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो एच अपॉन पी होता है, हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर। एच जो है वो है फोर और परपेंडिकुलर है वो है थ्री। क्लियर है। अब देखो कॉट की बारी आती है, तो कॉट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है B upon P, B upon P. B मतलब बेस जो कि थ्री है, थ्री है ना, नहीं नहीं नहीं, base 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 C B, C B हमारे पास आया था रूट सेवन है। तो यहाँ पर देखो जो हमारे पास b है ये है रूट सेवन। अब यहाँ पर देखो कि जो हमें गिवन है, जो b मतलब बेस जो हमने अभी गिवन है, जो हमने फाइंड किया है वो है रूट सेवन और परपेंडिकुलर है वो है हमारे पास थ्री। क्लियर। कॉट हो गया, कॉसेक हो गया। अब जो लास्ट वाला हमारे पास बचा है वो क्या है, वो है सेक। ठीक है, यहाँ पर हमने कर दिया सेक थीटा। सेक थीटा है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो होता है h upon B, hypotenuse upon B. अब यहाँ पर एच है फोर और बी हमारे पास है रूट सेवन। क्लियर है। अब इस सभी को उठाएंगे और जो प्रूफ करने के लिए कहा है उसमें उठा के फेंक देंगे, दे मारेंगे, तो हमारा आंसर निकल आएगा। तो देखो यहाँ पर कहा क्या गया है उसको हम लोग लिख लेते हैं अंडर रूट, ठीक है, यहाँ पर है cosec square theta minus cot square theta, divide में आ जाते हैं, यहाँ पर हो जाएगा sec square theta minus one, ठीक है, ये कहा गया, ठीक है, इक्वल्स टू कहा गया है कि root seven by three proof करके दिखाओ। तो देखो यहाँ पर कॉसेक स्क्वायर थीटा है ना, इसकी वैल्यू हमने कितनी निकाली, फोर बाई थ्री, यहाँ लिखा हमने अंडर रूट पहले, यहाँ कर दिया फोर बाई थ्री, ये कॉस की वैल्यू है, मगर यहाँ पर बात कर रहा है स्क्वायर की, तो हमने यहाँ पर लिख दिया square minus cot square theta, cot की वैल्यू हमने अभी ऊपर कितनी निकाली, रूट सेवन बाई थ्री है ना, तो यहाँ पर हमने लिख दिया under root seven by three, ठीक है, यहाँ पर कर दिया हमने स्क्वायर, समझ गए। अब यहाँ पर तो पूरे में लिखा हुआ है ना, हाँ पूरे में डिवाइड में आते हैं। अब यहाँ पर जो सेक स्क्वायर थीटा है इसकी वैल्यू है फोर, यहाँ पर है रूट सेवन, यहाँ पर स्क्वायर कर दिया, माइनस कर दिया वन। अब इसको बस हमें सॉल्व करना है और हमारा आंसर अपने हाथ में, अंडर रूट रखा इसे, फोर का स्क्वायर होगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और थ्री का हो जाएगा nine minus seven by nine और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास sixteen by seven minus one. अब इनका एलसीएम ले लोगे तो क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर लिखा हमने नाइन और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिक्सटीन में सेवन जाएगा तो आ जाएगा नाइन, तो ये आ गया हमारे पास नाइन बाई नाइन। अब नीचे आ जाओ, यहाँ पर वन करो, इसमें ले लोगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ओके यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सेवन, तो हमने यहाँ पर कर दिया सेवन, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिक्सटीन और यहाँ पर हो जाएगा सेवन, तो यहाँ पर हम कर सकते हैं सिक्सटीन माइनस सेवन कर दिया। नाइन से नाइन हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन बाई वन, है ना, ऐसे आ जाएगा ना। और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास, ओके यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास नाइन और ये हो जाएगा हमारे पास सेवन, ठीक है। अब इसे सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा सेवन बाई नाइन, ये हो जाएगा अंडर रूट और ये हो जाएगा हमारे पास root seven by nine, sorry three. देखो रूट सेवन बाई थ्री हमें करना था और यहाँ पर रूट सेवन बाई थ्री हो गया। अब कैसे हो गया ये देखो, यहाँ तक तो सब समझ में आया होगा, यहाँ पर शायद नहीं आया होगा, वैसे तो आ गया होगा, फिर से मगर देख लो। यहाँ पर इसे हमने कैंसिल किया तो वन वन आया, ठीक है। अब वन का इसके इससे मल्टीप्लाई किया तो ये सेवन हमारा ऊपर चला गया। देखो इसका इससे मल्टीप्लाई हुआ और इसका इससे मल्टीप्लाई हुआ, सेवन इंटू वन किया तो सेवन आ गया, नाइन इंटू वन किया तो यहाँ पर नाइन आ गया। इतनी बात क्लियर, नीचे वाले का नीचे वाले के साथ और बाहर वाले का बाहर वाले के साथ, ठीक। तो सेवन बाई नाइन आ गया। अब नाइन ना ये किसका स्क्वायर होता है, ये थ्री का स्क्वायर होता है, ये थ्री का स्क्वायर है इसलिए ये थ्री हमारा बाहर आ गया अंडर रूट से, और सेवन किसी का हमारा स्क्वायर नहीं होता है तो ये हमारे पास रूट में ही रह गया, तो रूट सेवन बाई थ्री आ गया। तो हमें यही प्रूफ करके लाना था, तो हमें पता चल गया कि भैया left hand side equals to है right hand side, hence proof, clear. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 19 का हमारा आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है, और Instagram में भी जाके पूछ सकते हो भैया, Instagram की जो आईडी है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाओ क्लिक करो और हम लोग कुछ उसमें बात भी करते हैं। तो 19 हो गया। अब हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की। तो यहाँ पर भैया देखो एक ही क्वेश्चन में दो पार्ट दे दिए गए। तो पहले यहाँ पर कहा गया if three tan A equals to four then prove that this equals to this, ठीक है। तो पहले हम लोग इसकी बात कर लेते हैं। चलो यहाँ पर आते हैं और हमें यहाँ पर क्या गिवन है, यहाँ पर गिवन है 20 में कहा गया थ्री, यहाँ पर कर दिया टेन और यहाँ पर कर दिया गया ए इक्वल्स टू फोर। अब देखो जो थ्री है ना वो हमारे पास टेन के साथ मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो फोर बाई थ्री आ गया हमारा, क्लियर। अब टेन का जो फॉर्मूला होता है टेन थीटा का, थीटा की जगह पे अभी यहाँ पर ए चल रहा है तो टेन ए बोलेंगे, इसका जो फॉर्मूला है वो पी अपॉन बी है।
अब देखो राइट एंगल ट्रायंगल है ना, ये हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी। अब जो ए बी है ये साइड हमारी क्या है, इसको मानते हैं ये एंगल ए है, ये 90 डिग्री। इसके सामने एच, अब जो ए है इसके सामने वाली साइड होती है परपेंडिकुलर और इसके बगल वाली साइड होती है बेस। जो भी एंगल लोगे उस एंगल के सामने परपेंडिकुलर और उसके बगल वाली बेस। क्लियर। अब हमें आगे क्या करना है वो देखो, ये है tan A equals to this. हमें ये सबसे पहले साइड फाइंड करनी है, तो फाइंड करने के लिए हम लोग यूज करेंगे पाइथागोरस। तो यहाँ लिखा बाय यूजिंग पाइथागोरस। तो पाइथागोरस, अरे एस भैया एस, पाइथागोरस कैसे लगेगी, यहाँ पे लिखेंगे ए सी स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा ए बी स्क्वायर और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास plus C B square. Clear हो गया। अब देखो जो ए सी है, ए सी वो क्या है, एच, एच हमें पता है नहीं, ए सी को ए सी लिखा, ए सी स्क्वायर कर दिया। ए बी जो है वो हमें पता है, ए बी जो है परपेंडिकुलर वो पता है हमें फोर, तो यहाँ पर हमने कर दिया फोर, ठीक है, फोर का स्क्वायर प्लस सी बी हमें पता है थ्री, तो यहाँ पर हो गया थ्री का स्क्वायर। फोर का स्क्वायर होता है फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, थ्री थ्री ज़ा क्या होता है नाइन होता है, यहाँ पर ऐड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा फोर, यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। यहाँ पे लिखा हमने ए सी स्क्वायर, स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पर चला जाएगा हमारे पास अंडर रूट और ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव होता है किसका, ये होता है फाइव का। तो यहाँ पर जो ए सी हमें मिल गया है वो मिल गया है फाइव, क्या मिल गया हमें, फाइव मिल गया, ठीक है, ये वाली साइड हमें मिल गई है फाइव। अब देखो ये साइड मिल गई है तो यहाँ पर जो हमें प्रूव करके दिखाना है, हमें क्या प्रूव करके दिखाना है कि ये जो लेफ्ट हैंड साइड लिखा हुआ है क्या ये राइट हैंड साइड के बराबर है, ये प्रूव करके दिखाना है। इसके लिए हमें यहाँ पर सेक कॉसेक की वैल्यू को वैल्यू पता होनी जरूरी है, हमें अभी पता नहीं है तो हम लोग इसको फाइंड करेंगे कैसे। यहाँ पर हम लिखने जा रहे हैं सेक, और सेक जो होता है उसकी जो फॉर्मूला होता है वो होता है एच अपॉन बी, ठीक है, हाइपोटेनस अपॉन बेस होता है। अब देखो यहाँ पर जो एच हमने फाइंड किया वो फाइव है और जो बी है बेस हमारे पास वो है थ्री, तो हम लिखेंगे फाइव बाई थ्री। क्लियर हो गया, ये हो गया सेक। अब बात करते हैं कॉसेक की, तो ये हो गया कॉसेक। कॉसेक जो है हमारे पास वो क्या है, कॉसेक जो है वो है H upon P, hypotenuse upon perpendicular. तो एच जो है वो हमारे पास फाइव है और जो पी है परपेंडिकुलर वो क्या है हमारे पास, वो है फोर। क्लियर इतनी बात। अब ये दो हैं हमारे पास, अब हमें क्या प्रूफ करके देखना है वो हम लोग लिख लेते हैं। यहाँ लिखा अंडर रूट, कहा गया है क्वेश्चन में कि सेक ए माइनस कॉसेक ए, ठीक है, डिवाइड में आ जाएंगे, यहाँ पर है सेक ए प्लस यहाँ पर होगा cosec, cos cosec A. Clear है, प्रूव करके लाना है वन बाई रूट सेवन। तो देखो आता है क्या, यहाँ पर देखो सेक है ना हमारे पास, सेक क्या इतना दिया है फाइव बाई थ्री है, तो हमने यहाँ पर लिखा फाइव बाई थ्री, यहाँ कर दिया plus five by four, okay five by four हो गया, ठीक है। यहाँ पर डिवाइड में आते हैं, यहाँ पर सेक है five by three, okay minus है यहाँ पर हमारे पास, माइनस किया फाइव बाई थ्री प्लस कर दिया हमने यहाँ पर फाइव बाई फोर कर दिया, ठीक है। ये हो गया हमारे पास अंडर रूट। अब यहाँ पर होगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पर होगा ट्वेल्व आ जाएगा। देखो इन दोनों का एलसीएम लोगे ट्वेल्व होगा, और यहाँ पर करेंगे थ्री फोर फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी हो जाएगा माइनस, और फाइव थ्री ज़ा क्या हो जाएगा फिफ्टीन आ जाएगा। ये तो करना आता ही होगा। अब यहाँ पर हम लोग लेंगे तो यहाँ पर हमें ट्वेल्व मिल जाएगा, और यहाँ पर भी हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी, फाइव फोर जा और फाइव थ्री जा फिफ्टीन। क्लियर, ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल। अब इसको सॉल्व करो, इन दोनों को हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा फाइव मिल जाएगा, और इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा कितना, ये मिल जाएगा हमें, ओके यहाँ पर मिल जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है। फाइव सेवन ज़ा होगा थर्टी फाइव, कितना हो जाएगा सेवन। तो यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, ये मिल रहा है वन अपॉन सेवन, यहाँ पर हो गया अंडर रूट। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं वन अपॉन रूट सेवन, क्योंकि देखो वन में भैया रूट लगाओ चाहे जो लगाओ, ये वन हमेशा वन रहता है, चाहे क्यूब लगा दो स्क्वायर लगा दो वन ही रहता है। तो ये हो गया वन बाई सेवन, और यही देखो हमें प्रूव करके दिखाना था यहाँ पर, है ना, तो हमने यहाँ पर प्रूव कर दिया। तो हम बोल सकते हैं कि left hand side equals to है हमारे पास राइट हैंड साइड। क्लियर हो गया। देखो बहुत इजी है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी हमारा कंप्लीट हो गया है एक पार्ट। अब इसी का जो दूसरा पार्ट है उसको देखो, यहाँ पर दिया गया one minus sine A one plus cos A equals to this. अब हमें ये प्रूफ करके दिखाना है, तो कैसे करेंगे, इसका भी इलाज है। देखो यहाँ पर हम लोग लेते हैं एक पेज जिसमें हमें लिखना है। देखो यहाँ पर हमने अभी साइन थीटा जो कि दिया हुआ था क्वेश्चन में, नाइनटीन है ये तो ट्वेंटी कहाँ गया, ये है, ये देखो टेन थीटा है जो कि दिया गया था थ्री, क्वेश्चन ट्वेंटी है थ्री टेन ए जो कि हमने निकाला फोर बाई थ्री, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग बना लेते हैं फिर से इसी के दूसरे पार्ट में इसको लिख लेते हैं टेन थीटा, टेन ए है ना, यहाँ पर ए लिखा, फोर बाई थ्री लिखा, और इसका जो फॉर्मूला होता है पी अपॉन बी होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, ये हो गया हमारे पास ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया नाइन्टी, ये हो गया हमारे पास हाइपोटेनस, और ये हो गया परपेंडिकुलर, और ये हो गया हमारा बेस पेंदा। तो देखो अब यहाँ पर हमारे पास क्या गिवन है, फोर और थ्री, फोर यहाँ पर है, थ्री यहाँ पर है। अब इसी की हेल्प से हमने ये अभी निकाला था हाइपोटेनस वाला, देखो पाइथागोरस थ्योरम से ये हमने निकाला था ना फाइव, तो ये हमें फाइव भी गिवन है। अब क्वेश्चन ने जो बात कहा है कि भैया यहाँ पर sine one minus sine A one plus cos A, इसकी वैल्यू क्या इसके बराबर होगी, प्रूफ करके दिखाऊं। उसके लिए हमें साइन और कॉस की वैल्यू का पता होना ज़रूरी है। तो सबसे पहले साइन की वैल्यू निकालेंगे कैसे, साइन की वैल्यू निकालेंगे साइन के फॉर्मूले से, जो कि होती है पी अपॉन एच। पी मतलब परपेंडिकुलर जो कि है हमारे पास फोर, एच मतलब होता है फाइव, साइन हो गया। अब बात करते हैं हम लोग कॉस की, ठीक है, ओके। तो कॉस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है बी अपॉन एच, मतलब बेस अपॉन एच। बेस हमारे पास थ्री है और एच हमारे पास फाइव है। बस अब क्या करना है, जो भी क्वेश्चन ने कहा उसमें हम लोग पुट कर देते हैं। तो देखो क्वेश्चन ने कहा under root one minus sine A, और यहाँ पर कहा है वन प्लस कॉस ए, ठीक है, इक्वल्स टू हमें करना है one by two root two. अब देखो बहुत सिंपल है, यहाँ पर वन है तो हमने यहाँ पर पहले अंडर रूट लिखा, यहाँ पर वन है तो हमने वन किया, माइनस साइन ए है ना, तो साइन ए की जगह पे हमने लिखा फोर बाई थ्री, जो कि हमने सॉरी फोर बाई फाइव, जो कि अभी हमने यहाँ पर निकाली वैल्यू, ठीक है। अब ऐसे ही यहाँ पर डिवाइड में आओ, यहाँ पर क्या है हमारे पास, ये हमारे पास वन प्लस कॉस, कॉस की वैल्यू ने निकाली है थ्री बाई फाइव। अब इसे सॉल्व कर लो, यहाँ पर वन करो, इसको एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा फाइव, तो फाइव माइनस हो जाएगा फोर, और यहाँ पर नीचे वाले हम ले लोगे तो यहाँ पर आ जाएगा फाइव, यहाँ पर आ जाएगा फाइव प्लस थ्री आ जाएगा। क्लियर है। अब देखो इन दोनों को सॉल्व करो तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास वन अपॉन फाइव, और इसको सॉल्व करेंगे तो एट अपॉन हमें फाइव मिल जाएगा, ठीक है। क्या मिल जाएगा, एट अपॉन फाइव। अब फाइव से फाइव कैंसिल, तो हमें क्या मिल गया यहाँ पर, यहाँ पर मिल जाएगा one upon eight under root. अब देखो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम लोग under root one upon two square into two. अब टू के स्क्वायर से हमारे पास रूट कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा one upon two under root, इसको ऐसे लिखेंगे यहाँ पर one upon two root two. बस यही हो गया हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर। देखो कैसे, यहाँ तक तो सब समझ में आ गया होगा, यहाँ दिक्कत आ रही होगी। यहाँ पर कैसे, टू का स्क्वायर क्या होता है फोर, और इंटू क्या लिखा है यहाँ पर टू, फोर टू से क्या होता है एट होता है, एट होता है ना, एट लिखा हुआ है, तो हम लोग कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। अब देखो यहाँ पर टू में स्क्वायर लगाए तो इस वजह से इस टू को हम लोग बाहर ला सकते हैं। कैसे, स्क्वायर से हमारा रूट हट जाएगा, तो यहाँ पर ये वाला टू हमारा बाहर आ जाएगा, तो यहाँ पर टू रूट टू लिख सकते हैं, ठीक है। अब बात आ रही वन की, तो भैया वन में स्क्वायर लगा दो, क्यूब लगा दो, रूट लगा दो, जो मानो वो लगा दो, वन हमेशा वन रहता है, ठीक है। तो वन कभी चेंज नहीं होता, इसलिए ये हमारा आंसर हो गया।
तो क्वेश्चन नंबर 20 तक के क्वेश्चन ही इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गए होंगे, बहुत ईजी है, बस आपको इसके फॉर्मूले रटने पड़ेंगे। फॉर्मूले आप रट लो क्योंकि एक्सरसाइज पूरी फॉर्मूले पे डिपेंड है और आगे की जो एक्सरसाइज है वो भी हम लोग फॉर्मूले पर ही करेंगे। तो अगर फॉर्मूले नहीं है आपके पास तो आप जाओ इंट्रोडक्शन वीडियो देखो, वहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना, तो आपके पास फॉर्मूले हो जाएंगे। 5 मिनट लगेंगे, पूरा रट लोगे। एक शॉर्ट ट्रिक भी बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर कर देना। अगर इस तरह के सॉल्यूशन और इस तरह के सॉल्यूशन चाहिए तो इस वीडियो को और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को तो सब्सक्राइब नहीं कर पाओगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे वाले क्वेश्चन के साथ।